हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से YouTube channel Saurabh sir mathematics में। यहाँ हम बात करने वाले हैं geography के टॉप मोस्ट क्वेश्चंस की, जिसमें Indian geography और World geography दोनों को समाहित किया गया है। इसमें लिए हुए सभी प्रश्न परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और हमारी सीरीज ये चल रही है जिसमें कि पहले भी कुछ वीडियोस बना चुके हैं, तो आपको आई बटन पर वो मिल जाएंगे, नहीं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन वीडियोस को देखकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में 20 MCQ questions को समाहित किया गया है, तो वीडियो को पूरा देखें, स्किप ना करें, यह बहुत ही काम की वीडियो हो सकती है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है, बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी किस नाम से जानी जाती है? ऑप्शंस दे रखे हैं, लोहित, ऑप्शन दूसरा है हुगली, ऑप्शन तीन पद्मा, ऑप्शन चार मेघना। चार नदियों के यहाँ पे नाम दिए हैं और आपको बताना है कि गंगा नदी किस नाम से जानी जाती है जब बांग्लादेश में वह प्रवेश करती है। तो यहाँ दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पद्मा के नाम से गंगा को बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आता है आपका, इडुक्की उच्च गति ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क वाला देश का पहला जिला बन गया है। तो इडुक्की जो उच्च गति ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क वाला देश का पहला जिला बन गया है वह किस राज्य में स्थित है, आपको यह बताना है। यहाँ पर ऑप्शंस दे रखे हैं, आंध्र प्रदेश, ऑप्शन बी है केरल, ऑप्शन सी है उड़ीसा, ऑप्शन डी तेलंगाना। यहाँ पर चार ऑप्शंस आपको दिए हैं, चार ऑप्शंस में से आपको करेक्ट आंसर बताना है कौन सा ऐसा राज्य है जिसमें इडुक्की उच्च गति ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क वाला देश का पहला जिला बना है। तो आपका इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन दो। यहाँ पर आपका केरल राज्य का जो जिला है जिसमें इडुक्की उच्च गति ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क वाला देश का पहला जिला बन गया है। नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन है वनों का राष्ट्रीयकरण किस वर्ष में हुआ था? ऑप्शंस दे रखे हैं 1950, 1985, 1985, 1990, 1990, 1970, 1970। यहाँ चार ऑप्शंस में से आपको ये चूज करना है कि राष्ट्रीयकरण जो वनों का हुआ था वह किस वर्ष में हुआ था। तो इसका करेक्ट आंसर पे जाएंगे तो 1970 में वनों का राष्ट्रीयकरण हो गया था।
नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, अब दुलहस्ती पावर स्टेशन निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? तो दुलहस्ती जो पावर स्टेशन है वह बताना है कि किस नदी पर स्थित है। ऑप्शंस देख लेते हैं, ब्यास नदी, रावी नदी, चिनाब नदी और सतलज नदी। चार नदियों में से एक नदी है जिसमें दुलहस्ती पावर स्टेशन बना हुआ है। तो इसका करेक्ट आंसर देखते हैं, तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन तीन, चिनाब। चिनाब नदी पर दुलहस्ती पावर स्टेशन बना हुआ है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, भारत के कुल कितने राज्य पड़ोसी देशों की सीमा से लगे हुए हैं? तो भारत के जो राज्य पड़ोसी देशों की सीमा से लगे हुए हैं तो ऑप्शंस हैं 18, ऑप्शन दूसरा है 17, ऑप्शन तीसरा 12, ऑप्शन चौथा 10। 18, 10, 12, 17, कौन सा ऑप्शन आपका सही है या आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। कमेंट करने का तरीका आपका ये होगा कि छठवां क्वेश्चन है तो सिक्स क्वेश्चन को सिक्स लिखेंगे और डैश लिखेंगे। डैश करके आपका इसमें से ए है तो एक, दूसरा है तो दो, दो, तीसरा ऑप्शन सही है तो तीन और चौथा ऑप्शन सही है तो चार। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं कौन सा आपका करेक्ट आंसर है। तो यहाँ करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन दो, सत्रह राज्य। भारत के जो पड़ोसी देश जो सीमाओं से लगे हुए हैं भारत की, वह आपके कुल मिलाकर सत्रह राज्य होते हैं। नेक्स्ट आता है मैकमोहन रेखा भारत व चीन सीमा को कहते हैं। यह सीमा रेखा कब निर्धारित हुई थी यह आपको बताना है। तो ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शन एक है 1914 ईस्वी शिमला में, ऑप्शन दो है 1950 ईस्वी श्रीनगर में, ऑप्शन तीन है 1914 ईस्वी दिल्ली में, ऑप्शन चार है 1940 ईस्वी चंडीगढ़ में। तो मैकमोहन रेखा का जो सीमा का निर्धारण हुआ था वह सीमा कहाँ निर्धारित हुई थी और किस ईयर में निर्धारित हुई थी यह आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, शिमला में 1914 ईस्वी में मैकमोहन रेखा जो भारत और चीन के मध्य की अंतरराष्ट्रीय रेखा है का निर्धारण हुआ था। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर है? आपने सुना होगा कि सरदार सरोवर परियोजना जहां सरदार वल्लभ भाई पटेल की बहुत बड़ी प्रतिमा बनाई गई है वहां पर, तो सरदार सरोवर परियोजना उसी नदी पर स्थित है जहां वह प्रतिमा लगी हुई है। तो यहाँ देखते हैं ऑप्शंस, आपको पता चल गया होगा कि सरदार जी की जो सबसे बड़ी प्रतिमा है वो कहाँ पर लगी हुई है। तो फिर भी ऑप्शन हम देख लेते हैं। ऑप्शन दे रखे हैं चंबल, बेतवा, नर्मदा और कावेरी। यहाँ करेक्ट आंसर की तरफ हम जाएंगे तो करेक्ट आंसर हमारा कौन सा है आप कमेंट कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर हमारा होगा इसका ऑप्शन सी, नर्मदा नदी। तो सरदार सरोवर परियोजना नर्मदा नदी पर स्थित है। नेक्स्ट आता है निम्न में से कौन सा नदी यमुना नदी, कौन सी जो नदी है यमुना नदी में नहीं मिलती है? तो आप बताएंगे कौन सी नदी है ऐसी जो यमुना नदी में नहीं मिलती है। तो ऑप्शन देखते हैं, बेतवा, चंबल, केन और सोन। चार नदियां हैं, चार नदियों में से कौन सी नदी ऐसी है जो बेत यमुना नदी में नहीं मिलती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों सोन नदी। सोन नदी एक ऐसी नदी है जो यमुना नदी में जाकर नहीं मिलती है। आगे चलते हैं, देश में कुल मैग्नीज उत्पादन का कितना प्रतिशत मैग्नीज का उत्पादन मध्य प्रदेश राज्य में होता है? कहाँ होता है? मध्य प्रदेश राज्य से होता है। तो यहाँ पर ऑप्शंस देख लेते हैं कि एमपी हमारा कितना प्रोडक्शन करता है मैग्नीज का। तो यहाँ ऑप्शन ए है सोलह प्रतिशत, ऑप्शन दूसरा है बीस प्रतिशत, ऑप्शन दस प्रतिशत और चौदह प्रतिशत। कौन सा प्रतिशत यहाँ पर सही है जो कि एमपी में प्रोडक्शन के लिए जो मैग्नीज का प्रोडक्शन करता है एमपी, उसमें कितना प्रतिशत करता है? तो यहाँ करेक्ट आंसर की तरफ जाएंगे तो सोलह प्रतिशत एमपी जो मध्य प्रदेश है, भारत का एक राज्य है, वह सोलह प्रतिशत मैग्नीज का उत्पादन करता है। नेक्स्ट है, तमिलनाडु में उत्पादित कुल ऊर्जा का कितना भाग जल शक्ति जल शक्ति का है? तो तमिलनाडु में जो उत्पादित ऊर्जा का कुल भाग जल शक्ति का है, आपको ऑप्शंस दे रखे हैं एक बटे दो, एक चार बटे पाँच, तीन बटे चार, एक बटे तीन। चार ऑप्शंस में से आपको एक ऑप्शंस लगाना है। तो एक ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन दो, चार बटे पाँच। तो तमिलनाडु में उत्पादित कुल ऊर्जा का चार बटे पाँच भाग जल शक्ति का है। नेक्स्ट आता है Yuva Bharati, Yuva Bharati Salt Lake Stadium कहाँ पर है? अब यहाँ Yuva Bharati Salt Lake Stadium की बात की गई है तो करेक्ट आंसर पहले ऑप्शंस देख लेते हैं, मुंबई, दिल्ली, नई दिल्ली, कोलकाता और चेन्नई। चार ऑप्शंस में से आपका एक ऑप्शन करेक्ट है। तो युवा भारती आपका जो स्टेडियम है, जो साल्ट लेक स्टेडियम है, वह आपका सही आंसर की तरफ जाएंगे तो कोलकाता में स्थित है। तो Yuva Bharati Salt Lake Stadium Kolkata में है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मध्य प्रदेश के किस स्थान से यूरेनियम होने के अवशेष मिले हैं? तो एमपी में जहां यूरेनियम होने के अवशेष मिले थे वह कहाँ पे है? तो ऑप्शंस में जाएंगे, देखो पन्ना, शहडोल और सतना और रीवा, ये चार मध्य प्रदेश के ही ज़िले हैं और इन ज़िलों में किस ज़िले में यूरेनियम होने के अवशेष मिले मिले हैं? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी आपका एकदम से करेक्ट हो जाएगा, शहडोल जिले में एमपी में मध्य प्रदेश में यूरेनियम होने के अवशेष मिले हैं। नेक्स्ट आता है, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील किस राज्य में है? तो मीठे पानी की अब झील के जब बात आती है तो आप डायरेक्ट पहुंच जाते हो ऑप्शंस पर, लेकिन फिर भी मैं एक बार ऑप्शंस को आपको रिमाइंड करा दूं कि उड़ीसा, मध्य प्रदेश, राजस्थान और जम्मू कश्मीर। चार ऑप्शंस हैं, चार ऑप्शंस में से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो करेक्ट आंसर इसका दोस्तों बताने जा रहे हैं तो जम्मू कश्मीर इसका एकदम से करेक्ट आंसर है। मीठे पानी की जो झील है वह जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट आता है, देश में एस्बेस्टॉस का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? जब एस्बेस्टॉस की बात आती है तो आपको सीधा माइंड पे जाना चाहिए कि एस्बेस्टॉस हमारा कहाँ उत्पादित सर्वाधिक होता है। फिर भी ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान और कर्नाटक। आपको जो अच्छा लगता है ऑप्शन आपके पढ़ने के हिसाब से आप उसको कमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन है सही एकदम, वो ऑप्शन आपका थ्री हो जाएगा, राजस्थान राज्य। राजस्थान राज्य एस्बेस्टॉस का सर्वाधिक उत्पादन करता है। नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित राष्ट्रीय राजमार्ग राजमार्गों में कौन सा एक महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में से जाता है? ये आपका राजमार्ग से संबंधित क्वेश्चन है। यहाँ ऑप्शंस देख लेते हैं, N H three, N H four, N H five और N H six. Three four five six, national highway three four five six, जो कि महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा तीनों राज्यों से होकर जाता है, वह कौन सा नेशनल हाईवे है? तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा N H six. N H six हमारा महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा होता हुआ निकलता है। नेक्स्ट आता है, भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु उद्योग है। तो भारत का जब लघु उद्योग की बात आती है तो उसमें टच कर जाना चाहिए, तो लेकिन फिर भी ऑप्शन देखते हैं तो आभूषण, हथकरघा, जूट और वस्त्र। चार ऑप्शंस में से आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पे हथकरघा इसका करेक्ट आंसर है। दोस्तों यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें। इसी तरह के और वीडियोज पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह के और वीडियोज हमारे प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। संपूर्ण तैयारी के लिए यह वीडियो बनाए जाते हैं और आप तक इनको पहुंचाने का उद्देश्य यही है कि आप अच्छे से अपनी तैयारी को कर सकें। नेक्स्ट आता है, भागवतपुर मगरमच्छ परियोजना को किस क्षेत्र में लागू किया गया है? तो भागवतपुर मगरमच्छ परियोजना जो लागू की गई है वह आपका, मैं डायरेक्ट ऑप्शंस पे पहुंचता हूं तो यहाँ पर सुंदरबन में यह भागवतपुर मगरमच्छ परियोजना को लागू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, जो हमारा क्वेश्चन आगे आने वाला है, भारत के किस राज्य में सबसे पहले अफीम का उत्पादन होता सबसे अधिक अफीम का उत्पादन होता है? यहाँ पहले की बात नहीं की गई है, यहाँ सबसे अधिक अफीम के उत्पादन की बात की गई है। तो यहाँ ऑप्शंस देख लेते हैं, राजस्थान है, बिहार है, मध्य प्रदेश और गुजरात। चार ऑप्शंस यहाँ पर आपको दे रखे हैं। चार ऑप्शंस में से करेक्ट आंसर आपका क्या है? तो यहाँ बात करते हैं सही आंसर की, तो यह सही आंसर आपका मध्य प्रदेश हो जाएगा। तो मध्य प्रदेश राज्य में सबसे अधिक अफीम का उत्पादन होता है। नेक्स्ट आता है आपका लास्ट क्वेश्चन इस वीडियो का, किस किस भारतीय शहर में सबसे अधिक आबादी है? तो यहाँ पर आपका यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है। एक या railway exams में, लेखपाल में, बहुत सारे एग्जाम्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पर किस भारतीय शहर में सबसे अधिक आबादी है? ऑप्शंस देख लेते हैं, कोलकाता, मुंबई, नई दिल्ली और चेन्नई। चार ऑप्शंस में से एक ऑप्शन आपका करेक्ट है और वह ऑप्शंस आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं कि ऑप्शंस क्या है। लेकिन फिर भी मैं एक बार इसका आंसर बता देता हूं आपको कि मुंबई शहर की आबादी जो है वह सबसे अधिक है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन दो हो जाएगा। तो दोस्तों यह थे ट्वेंटी टॉप क्वेश्चंस जो कि भूगोल या geography से रिलेटेड थे, जो सभी exams में बारी-बारी से पूछे जाते हैं। तो यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।